हाई बच्चो आज मैं आपको एक शेज और चार दोस्तों के कहानी सनाती हूँ एक बार चार दोस्त गुरुकुल की पड़ाई खतम करके वापस आ रहे थे उन्होंने इतने सालों में इतने महान गुरु से शिक्षा प्राप की थी उससे उनमें थोड़ी शक्ती भी आ गई थी चारों दोस्तों में से एक दोस्तों था उसके शक्तियां थोड़ी कम थी लेकिन वो दिमाग से बहुत बुद्धिमान था उसे लेकिन उसके सारे दोस्तों से बहुत चिड़ाती थे और उसे बहुत गुस्ता आता है लेकिन वो कुछ कर भी तो नहीं सकता हा न रास्ते में चलते चलते उन्हें बड़ा सा हड्डियों का धेल मिला चारों सूचे यह क्या हो सकता है एक लड़का बोलता है कि अरे यही तो मौका है हमाई शक्तियों को टेस्ट करने का बाकी तो मान जाते हैं लेकर जो चौथा होता है को बोलता है कि यह बिल्कुल भी साही नहीं है कि वह खतरनाक हो सकता है बाकी उसको बोलते हैं तू जा जा तू हमें देख हमारे में कितनी शक्तिया हैं हम तुझे अभी के अभी करके दिखा देंगे तू बस चुपचात उधर बैट और वो पहला लड़का आता है सामने और वो पनी सारी शक्तिया डाल देता है और उससे सारी हड्या जुड जाती है जो दूसरा लडगा आता है वो आता है वो कहता है कि अरे तुमने तो भस हजटीया जो यह जोगी रा मैं इसमें मास पर को डाल दूँ चाते और उसके अंदर मास और कूण आ जाता है सब को समझो आजाता है कि हो कौन सा जानवर है वो एक शेर होता है चॉथze लड़के को बहुत डर लगने लगता है वो तीसरे लड़के को जान डालने से मना करता है पर तीसरा लड़का बोलता है वह क्यों उन दोनों ने अपनी शक्तियां दिखा दी मैं क्यों ना दिखाऊंगा चौथा लड़का सोचता है इनको समझाने से कुछ नहीं होने वाला है मैं तो अ लेकिन उको एक सिर्म में खा लेता है चौथा लड़का उन लोग को मर्द्य में देखता है उसे बहुत दुख होता है लेकिन वह कुछ कर भी तो नहीं सकता उसने उन्हें रोकने के कित्ती कोशिश की थी तो बच्चों इसे हम क्या सीखे हमें ज्ञान के साथ बुद्धी कावी इस्तमाल करना चाहिए